महापुर्शों, प्यार से कहिए धर निरंकार जी, संत धर्म सिंग सौख, सदियों जिने फिर ढूंडता रहा है जमाना, ऐसे भी जमाने में कुछ इंसा हुए हैं। सिस्टी में यूं तो हर रोज हजारों मानों जर्म ले रहे हैं, परंत कोई कोई ही ऐसा मानों सामने आता है, जिसके जीवन का प्रभाव समय के वेग पर बना रहता है, जिसका जीवन अमर बुलंदी को छू जाता है, ऐसे जीवन की उचाई को सिर उचा करके चाहे देखना त अपनी छाप छोड़ी जो उनके संपर्क में आया, उनकी मजुरबाणी, सार्थक बचन, गहरी सोच और सजगता अलोकिक थी, इस मान भाव ने साहित्य की दुनिया में अपना विशेस स्थान बनाया, जहां वास्वयम ना पहुँच पाए, वहां उनकी कलम पहुची, अपनी वन के हर छेत्र में उनके विचार बड़े ही असपस्ट थे, बच्पन के सुनहरे दिन, संत धर्म सिंग सौक का जन्म 22 नौंबर 1918 इस भी गाउं फतेहपूर, गुगेरा, तासील, ओकाला, जिला, मिंट गुमरी पाकिस्तान में हुआ, आपके पिताशरी सौदागर सिंग जी ओकाला में आढ़त की दुकान करते थे, आपकी माता स्रीमती गंगा देवी प्रेमे और साधगी की मूर्ती थी, आपने प्रारिम विक्सिच्छा ओकाला में ही प्राप्त की, वहीं से ही मेट्रिक और मुंसी फाजल की परिछा पास की, पाकिस्तान बनने के बाद आपने भारत में आकर यमे और यम ओयल, माश्टराप, ओरियंटल लर्निंग की डिगरी प्राप्त की, आप पंजाबी, वुर्दू, फार्सी, हिंदी, योंग, अंग्रेजी आजवासाओं में निपुड थे, बचपन से ही आपको पढ़ने का बड़ा चाव था, आपके प आपको पिता की इच्छा को पूरा करने में अस्मर्थ पाया और अपनी पढ़ाई को जारी रखा, चाहे इस कारण आपके भाईयों ने आपके पिता की विरासत में मिली दौलत आपको देने से इंकार कर दिया, परंतो आप लगन से पढ़ते रहे, बहुसाए, आपने अप प्यापक के रूप से सन 1942 इस्वी में की आपके प्रभावसाली ब्यक्तित्त और बेद्धता को देखते हुए, सन 1946 इस्वी में आपको सनातन धर्म हाई स्कूल सिमला में हेड मास्टर का पद मिल गया, आप कई वरसों तक इस जिम्मेदारी को निभाते रहे, आपकी आयू स प्रभावसाली की वरसे जन संपर्क अधिकारी की सरकारी नोकरी मिल गई, यह नोकरी आपको सिमला में ही मिली, इस प्रकार आपका संपर्क बड़े बड़े अबस्वरों और जंता से बना रहा, यही संपर्क ब्रह्म ग्ञान लेने के बाद सत्य के परचार परशार में सहा एक सिद्ध हुआ एक करांदकारी ब्यक्तित्व बच्पन से ही सोक साहब पाखंड रहित धर्म के समर्थक थे आप अंध विश्वास पर आधारित रीत रिवाजों के बिरदु थे जब भी बड़े बुजुर्ग आपको किसी रीत रिवाज को पूरा करने को कहते तो आप उस धर्म कर्म की बुनियाद को जानने के लिए सदा उत्सुक रहता इस प्रकार बच्पन से ही आपके मन में धर्म की सही पहचान की इच्छा प्रवल थी मनुहलाल आहूजा जिने बेजिल सरहदी के नाम से जाना जाता था वह सौक साहब के दोस्त थे वह इनको बच्पन से जानते थे उन्होंने बताया कि पाकिस्तान में बैसाखी तेवहार से ग्यारा दिन पहले आपने एक इस्तेहार चपवा कर दीवारों पर लगवा दिया कि यदि बैसाखी के दिन तक मेरी आत्मिक संतुष्ठी ना कराई गई तो मैं चौराहे पर बैठ कर अपने केस कटवा लूँगा बहुत लोगों ने आपको संतुष्ठ करना चाहा परंतु आपको गुर्बाणी के सही अर्थना समझा सके इसके विप्रीत गुर्बाणी पर आधारित आपके तरक सेवे भी इस बात से सहमत हो गए कि केस रखने या कटवाने से आत्मा को कोई फरक पड़ने वाला नही पर आप से पूचा सौक सहाब आपकी फकीरी कहां गई उन्होंने उत्तर दिया बेदिल फकीरी भी पढ़ाई मांगती है अब मैंने सोच लिया है कि पहले पढ़ना चाहिए इसलिए मैंने बीए का फार्म भर दिया है इस प्रकार आप दुनियावी विद्या के साथ साथ ही बात सही लगती तो उस पर पूर्ण तयार कारी करते पूर्ण सद्गुरु से भेंट सन्वन्न इस सो पचास इस वी में जाल अंदर में आपका संपर्त मात्मा पूरण सिंग जी से हुआ या पहचान प्रेम में बदल गई आप जब भी उनसे मिलते प्रभु प्राप्ति की बात करते संत पूरण सिंग जी ने आपके मन की जिग्यासा को महसूच किया और वह जान गई कि आपकी इच्छा पूर्ति के वलपूर्ण सद्गुरु ही कर सकते हैं इसलिए उन्होंने आपको सद्गुरु बाबा उतार सिंग जी से भेंट करने के लिए प्रणडा दी उन पूर्मा ने आवाज दी कि यही जीवन का लक्ष पूरा होने वाला है सैंसा जी के जरुनों में आपने ब्रह्म ज्यान प्राप्त करने की प्रातना की सैंसा जी का आदेश पाते ही पूरन संत भाई सहब लाव स्टिंग जी ने आपको परम्पिता परमात्मा का ज्यान कराय इस निराकार प्रफु को वंगसंग देखते ही आपकी आत्मा आनंद भी हो रहो ठी फिर्देखुशी से जूम उठा इस प्रकार दिसंबर बनेश सो पचास में आपको सद्गुरू की सरुन मिली कुछ समय तक तो आप निरंकार सद्गुरू के इसक में इसक दर्ख हो गए कि आपका ध्यान संसार की और से बिलकुल ही हट गया सद्गुरू का मानो सरीर में आना मानो जाती के लिए एक बरदान लगने लगा उन्हीं दिनों आपने पंजाबी भासा में एक अपता लिखी जिसके कुछ पद इस तरह हैं ग्यान दिबेदा पुराणा बिच्छे बड़ी आसान इसे नू कर गई है सद्गी तेरी अर्थात सद्गुरू स्वयम निराकार का साकार रूप है जो प्रकृते और प्रकृत में समाए हुए प्रभू से एकमेव है यह सारी माया सद्गुरू की सेवा करना अपना सवभाग्य समझती है जो ब्रह्म ज्यान सद्गुरू के पास है और जिसको इतनी सरलता से इसने समझा दिया है बेदों सास्त्रों में इस ज्ञान प्राप्ति की युक्ति बहुत कषिन बताई गई है या बहुत असंभोकारी लगता था परंतु सत्गुरू ने इस असंभोकारी को संभोकर दिखाया बेदों सास्त्रों गरंतों का रहस्त समझ में आ गया ब्रह्म ज्ञान क का जादू ग्याने लेते ही आप इसक हकीकी में खो गए सत्गुरु प्रेम में इतने आनंद विभोर हो गए कि सांसारिक प्राप्तियां फीकी फीकी सी लगने लगी गुरु का इसक जीवन बन गया सत्गुरु के मीठे मीठे बचन सुनने की सदा तरलप बनी रहती या मस्त नैन गुरु दरसन के प्यासे रहने लगे और इस इसक के नसे में आपने लिखा तेरे बोल पक के सुखा में सुखा में प्राणा तो मिठी मदुर सहज बानी की तैथों मैं तेरे चिवा होर मंगा की हर से तेरे सिवा याडी जानी मेरा सोके हर दम नावायतां किए तेरे प्रीत ता है यूगा तो पुरा नी सत्गुरु के बचन संत को सांत करने वाले और तपती रूहों को ठंड़क देने वाले होते हैं सत्गुरु की मीठी दिभ्यवाणी सबसे अधिक्रवन को प्रवावित करती है कभी कहता है कि सद्गुरू से इनकी प्रीत के सिवाए और क्या मांगा जाये क्योंकि दुनिया की अन्य सभी बस्तू में आसुमान है गुर्षिक के लिए सद्गुरु का प्रेम चाहे नया हो परंतु सद्गुरु तो युगों युगों पुरातन सनातन है और इसका प्रेम भी पुराना है आपका सद्गुरु और सद्गुरु के प्रेमियों से इतना प्रेम था कि दुनिया की कोई भी सोहरत, इज्जत, मान सम्मान इस प्रेम के आणे नहीं आ सका। 1976 इस भी में संत निरंकारी मंडल ने इनकी कविताओं वा गजलों को एक पुस्तक रूप में प्रकासित करने का निड़े लिया। उस समय में संत कभी पूंड प्रकास साकी जी ने आप से पूछा की आप एक लंबे समय से कभी जगत के चमकते सितारे बनकर चमक रहे हैं फिर आपने अपनी कविता को चपवानी की कभी भी कोशिस्कों नहीं की। इसके उत्तर में सोक साहब ने जो सेर पढ़ा वा उनकी प्रेम लगन वा इसक हकीकी का ही प्रमाड है। आपने कहा दौलत दाना दिलनू सहरत दसोक है तेरे उपासकां दी सहरत दसोक है। आप तो गुरू के आसे अनुसार जीने वाले व्यक्ती थे। सोक साहब इसक हकीकी के प्रतेच्छ परमाड थे। इस इसक ने उन्हें इतनी विशाल दृष्टी दी कि वहा हर जर्रे बिज सूरत तेरी हर पत्य ते तेरा नाम मासूस करते हुए लिखते हैं। तक लमा यह बक्सी सिकर मैं इक वखरी मैं बिच फसके ओ मामा या धारीना। विबाह इस प्रकार जब जमानी की तरंगे गुर भक्ती में हिलोरे ले रही थी तभी आप पर घर ग्रश्ती की जिम्मेदारी डाल दी गई। शहेंसा बाबा उतार सिंग जी कल्डान यात्रा करते करते सिम्मला पहुँचे आपको प्रेमे और भक्ती रंग में रंगे देखकर सत्गुरु भोष पसंद हुए और एक ऐसी जीवन संगनी आपको दी जो इनकी तरह ही गुर भक्ती और गुरु प्रेम में मस्त रहती थी हजूर सहेंसा जी ने आपको संकेत किया कि वह आपकी साधी पदमा जी जो भाई सहाब सूरज मुहन जी जो संत रंकारी मंडल के सदस थे उनकी भांजी से करवाना चाहते हैं प्रभू प्रेम ही इनकी जीवन का एक मात्र आधार बन गया आखिर आपकी मनोकामना पूर्ण हुई आपको मामा सूरज मुहन जी आपको सहिंसा बाबा उतार सिंग जी के पास ले गए सहिंसा जी से इस निराकार प्रभू के दर्सन करते ही आपकी रूह गदगद हो उठी और आप दिन रात भक्ती में मगन रहने लगी जब कभी घरवाले पदमा जी की साधी की बात करते तो आप बिवाह को एक बंधन कहकर घरवालों की बात मानने से इंकार कर देती आखिर पदमा जी के माता पिता ने आपकी इस जित के बारे में सहिंसा जी से बात की एक दिन सहिन सहाजी ने पदमा जी को बुलाया और कहा मैं तेरी साधी जिस लड़के से करने जा रहा हूँ वा तेरी भक्ती में बाधक नहीं साधक सिद्ध होगा लड़का गुर्मत में पक्का है सेहन साह जी की बात सुनते ही पदमा जी ने सेहन साह जी के चरणों में सीश रख दिया और साधी के लिए तयार हो गई पदमा जी के माता पिता तो पहले ही बहुत समर्पित गुर्शिक थे सेहन साह जी ने जब उन्हें कहा कि सिमला में एक लड़का पसंद किया है आप जाकर वहाँ देखाएं इस भक्त दंपत्य ने चरणों पर सीसर रख कर विंती की सच्चे बाशा आपकी दिब दृष्टी के सामने हमारी तुछ बुद्धी क्या देख पाएगी जिसको आपने पसंद किया है वा हमारे लिए भी भागिसाली है इस प्रकार पदमाजी के परिवार ने गुर्मत की हर मर्यादा को निभाया विवेकी भक्त धर्म सिंग, सोक जी और पदमाजी ने ग्रहस्त में परवेश करने की दिजामन्दी दिखाई दस प्रवरी सन 1952 इस भी को दिल्ली के पहाडगंजी स्कूल के हाल में या भागिसाली जोड़ा विवाह बंधन में बद गया या पहली साधी थी जो निरंकारी मर्यादा के अंसार हुई इस प्रकारिया आयतिहासिक साधी संपन हुई और चारवर खुसी की लहर दोड़ ग चंडीगड के नए नगर का दिनमाड हो चुका था अन्य सारों में से सरकारी दफ्तर चंडीगड ले जाये जाने लगे इसी बर सवक साहब का दफ्तर भी सिम्ला से चंडीगड में आ गया सन 1923 में ही 21 मार्च को आपके गरी एक नणी बच्ची बिमल ने जन्म लिया जिसको प्यार से बबल कहा जाने लगा इस समय यह परिवार चंडीगड के सेक्टर 23 में रहता था चंडीगड नया नगर होने के कारण आपको सत्संग नहीं मिलता था प्रंत सत्संग तो आपके जीवन की खुराक बन चुका था इसलिए आरंभ में आप बाकाइदा स्टेज लगाते स्वेम स्टेज पर बैढ़ जाते बेहन पदमा जी निमसकार करके नीचे बैढ़ जाती पदमा जी भक्ती भरे भजन अपनी मधूर आवाज में गाते सौक सहाब अपनी कप्ता पढ़का सुनाते और फिर संद्रंकारी पत्रिका में से सत्गुरु के परवचन पढ़कर संगत का भोग डाल देते उने दिनों में एक महापुरुष का तबादला चंडीगड में हो गया वही संगत की तलास में था एक दिन डाकिये के हाथ में संद्रंकारी पत्रिका देखकर वहापुर्श डाकिये के पीशे पीशे चल दिये और सौक सहाब के घर तक पहुँच गये जब उन्होंने सौक साहब को बताया कि वह भी दिरंकारी हैं तो उनकी खुशी की सीमा ना रही अब संगत में दो या तीन से चार हो गए और इस प्रकार महापुरसों की गिंती बढ़ती चली गई आपके घर पर दस साल तक सक्संग चलती रही आपका अडोस पडोस से भी इतना मधूर विवहार था कि जब आपके घर हुजूर सहेंसाजी या कोई परचारक महापुरस आते तो पडोसी अपने घरों के कमरे खाली कर देते और उनमें बिस्तर आज बिछाने की सेवा ले लेते कुछ समय बाद ही एक सत्संग 19 सक्टर में भी होने लगी आप रविवार की संगत जो शक्टर 19 में आरंब हो चुकी थी महां साइकी लथवारिक्सा पर जाते थे और सेवादार महात्मादरियां वगएरा साइकलों पर ही ले जाते आप सांती प्रिय थे ज्यादा उचा बोलना भी आपको पसंद ना था सन 19 63 इसवी में चंडीगड के सेक्टर 15 डी में सत्संग भवन का निर्माड कारी सुरू हुआ आप इस निर्माड कारी की निगरानी करते और अन्य महापुर्सों को भी सेवा की प्रिनड़ा देते सैंसाजी स्वेम 15-15 दिन चंडीगड में रहते और इस निर्माड कारी में हर तरह का मार्ग रसं करते भवन दिर्माड के समय आप दोनों पती पत्नी दिन रात सेवा में तल्लिन रहने लगे पदमाजी आये हुए महापुर्सों के लिए खाना बनाते उनके बस्रत होते और हर प्रकार से उनकी सुक शुब्दा का ध्यान रखते थे आपके समर्पित भाव को देखते हुए ही जुलाई और 1963 में आपको ग्यान बातने की आग्यां परदान कर दी गई और आपको फोन में रहने का आदेश दिया भी गया जो गुर्स्तिक गुरु के लिए जीते हैं गुरु भी उनकी हर बात का ध्यान रखते हैं ऐसा ही सौक सहाब के साथ हुआ इनके गिरहस्त जीवन का अभी तक एक ही फूल बच्ची बबल थी बबल अब नो वर्सकी हो चुकी थी और इस दंपत्य ने दूसरे बच्चे का ध्यान ही छोड़ दिया था तो कि पहले बच्चे के समय ही पदमा जी को कई महीनों तक बिष्टर पर लेटना पड़ा था एक दिन जब हुजूर सहन साथ जी चंडीगड़ आये हुए थे उन्होंने सौक सहाब को बुलाया और फरमाया आज मैं आपको एक दात देने लगा हूँ आपने निकालन ही करना और इस दात को अपनी जोली में डलवा लेना है सौक सहाब खामोस हो गए आपने बताया कि आपकी धरम पत्नी जी दूसरे बच्चे के लिए तयार नहीं है सहिंसाह जी का एकदम बचन आया आप पत्मा जी को कहा दें कि यह सहिंसाह जी का ध्यान है वह तुरंत मान जाएंगी इस तरह सहिंसाह जी ने विशेश बरदान के फलसुरूप 21.1963 इस भी को आपके घर एक बालक ने जन्म लिया जिसका नाम बाबा गुर बचन सिंग जी ने विवेग रखा आज वही विवेग सोक हर्मन का प्यारा बना हुआ है एक उस्ताद कभी सोक साहब एक सुलजे हुए कभी थे कभीता तो आपकी नसों में बसी हुई थी बाल्यावस्ता से ही आपको संगीत और कभीता से प्यार था आपने बोलना सीखा तो बाता बरण से परभावित होकर गुरुबाणी के सब्द गुरुणाने लगे आपका कभीता से प्रेम तो एक रब्बी देन थी आप अभी तीसरी कच्छा में ही पढ़ रहे थे कि आपने अपनी पहली कभता पढ़ी जिसकी चारोग और परसंसा हुई धीरे धीरे आप जलसों में, गुर्दवारों में, मंदिरों में और स्कूलों के कारिकर्मों में कभता पढ़ने लगे आप अभी आठमी कच्छा में पढ़ते थे कि आपकी कभता बिसे योंग रूप दोनों में पूंड पाई गई इन्ही दिनों आपकी कच्छा के एक सहपाथी सीता राम जोहर अधीब ने आपको अपना उस्ताद मानना आरम कर दिया बाद में यही अधीब साहब एक महान कभी बनकर उभरे या दोस्ती कारिष्टा उमर भरका बन गया हर्म नौ बर्स पर अधीब साहब आपको एक लंबी नजम लिखकर सुख कामनाय देते आपने उसे अपनी आखरी पत्र इस सेर के साथ लिखा दिलादी मंदी दे सौधागरा दा साजहा एक फैसला ये पसंद अपनी दा मुल न पाओ जे चीज लेनी ये भा न पूछो आपकी चर्थी जमानी के साथ ही कविता भी उचाईयों को छूने लगी उन दिनों देश की स्वतनता संगराम की अगनी को परजुरित करने के लिए गीतकारों यों कवियों ने भर्षक परियास किया आपकी कविता में भी करांती का भाव परधान रहा उकाडा में आपके समकालीन कभी स्री चरण सिंग, साबीर और स्री उत्तम चंद तालिब आज थे उन जिनों आप अधिकतर पंजाबी और उर्दु में कविता कहते थे आप एक नामी सायर थे, बिशिष्ट मुसायरों में आप बड़े सम्माने से आमंतरित किये जाते थे आपने सिमला में सायरी सीखिये नामक बिद्याले भी खोल रखा था आपके सिस्स से आपका हिर्दे से आधर करते थे सन्व नईस सो पचास इस भी के बाद तो आपकी कविता में करांती का अस्थान भक्ती भाव ने ले लिया आपका कावि इस खाके की मंजलें चुने लगा आपके कावि में मुर्षत के दर्सनों की तमन्ना, मिलन का आनंद, सत्य का प्रकास और अज्यानता का नास गुर्मत के सिध्धानतवा गुरु भक्ती, गुरु किर्पा आधि पर्धान भी सह रहा अपने अहम मैं को गुरु चरणों में भेंट करने के एहसास को आपने यूं कलंबद कर दिया अवल ते मान दिल बिच्टू आउन ही नहीं देदा कीता ये, जद कदे भी तेरे ते मान कीता ये अर्थात ये गुर्षिक के वल अपने सत्गुरु पर ही गर्भ करता है, इस विसाल सत्ता की अनभूती गुर्षिक के हिर्दे में अभिमान आने ही नहीं देती जिन्दगी की हकीकतों को आप अच्छी तरह समझते और समझाते कई बार देखा जाता है कि मानो निरंकार प्रभू से प्रेम निभाना तो चाहता है प्रंत साथ ही साथ सांसारीक मोह को भी नहीं त्यागना चाहता उसके मन के अंदर संसारी और निरंकार का आकरशड तराजू कड़ी के प्रलडों की भाती उपर निचे होता रहता है ऐसा मन पूर्टे अगरु भक्ती में तल्लीन नहीं हो पाता इसी भाव को बढ़न करते हुए आप लिखते हैं कि आए दिला तुँ चाहुने संसार भी निरंकार भी बैठ के दो बेनियांते पहुँचे कोई पार भी ब्रह्मग्यान लेने के बाद सेवा सुमिनन सत्सं करते करते गुर्षिक की आत्मा इस्तिनंकार की विशाल सत्ता में अपने आपको बिलिन कर देती है प्रंतिया प्राप्ति इस्तिनंकार की अन्भूती के बाद ही हासिल होती है इसी भाव को आपने अपनी पंजाबी रुबाई में इस प्रकार लिखा की प्रेम इंसान की बुनियाद है प्रेम रहित जीवन रूखा और अस्पलसा बना रहता है जिस मानों को प्रेम करना आ गया जिसने प्रेम के मौलिक सिद्धान्त को समझा वही विशालता को प्राप्त हुआ प्रभू प्रेम संकिरता और स्वार्त से उपर उठाता है या प्रेम ही है जो सभी के साथ नाता जोड़ देता है जिसने अपने प्रभू के दरसन हर मानों में किये उसके लिए कोई बेगाना न रहा ऐसे मानों के लिए ही प्रेम ही इंसान है और प्रेम ही भगवान है इसी प्रेम की फिलास्पी को आप कितने सरल सब्दों में बया कर रहे हैं आप अपने दिल की चाहत को बयान करते हुए लिखते हैं दोलत दा है ना दिल नू सोहरत दा सोके है तेरे उपास कांदी सोहबत दा सोके है सत्कुरू के दर पर जो अपनी हील हुज्जत छोड़ कर आते हैं वो इस सब कुछ प्राप्द कर लेते हैं जैसे छड़के दलील बाजी आया तो तर गया की पाएगा वो जिश्नू हुज्जत दसोके है आपकी कविता गीतवा गजल विसेबस्तु के साथ साथ काब्यकला में भी पूर्ण थी आपके नपेतुले सब्द बहुत कुछ समझा जाते आप ना ही कोई हलका सेर लिखते और ना ही किसी का हलका सेर पसंद करते एक बार बेदिल सरादी जी और जोहर जी लुध्याना से एक मुसायरे में भाग लेने के बाद आपको मिलने चन्री गड़ चले गए देर रात तक सेरो सायरी के दोर चलते रहे बेदिल जी ने अपने एक नई लिखी गजल सुनाई जिसमें एक सब्द इसलिए मिसरे में ठीक नहीं बैट रहा था आपने हस्ते हस्ते बेदिल जी को कहा इसलिए को इस तरह इस्तेमाल किया है जैसे कोई कहे कि हाथी के कान बड़े होते हैं इसलिए गोडा तेज दोरता है इस प्रकार आपके समझाने का धंग भी अनुखा होता था बातों बातों में बात समझाने की कला आपको ही आती थी एक महान लेखक आपके लेख भी अत्विचारसील योंग प्रणडा दायक हुआ करते थे सत्च बरगा जूट योंग अक्खा वाले भी ठोकर खा सकते हन विसेश्तिया पाठ्खों के हिर्दे को छू लेने वाले लेख हैं जो संतनंकारी पत्र का पंजाबी में चठे दसक में चपते रहे और काफी चर्चा का विसे रहे आपके लेख बड़े संजीदा योंग हिर्दे को छू लेने वाले योंग प्रणडा दायक होते समाज की कुरूतियों योंग तूर्टियों का आप इतने सरल धंग से बिसलेश्ञ करते कि हर कोई उसे ध्यान से पढ़ता और बहूत को सीखता एक महान बिद्वान, आप एक महान बिद्वान थे, आप स्वाभाविक तोर पर हर बात की घहराई तक जाते थे, आप हर बात अस्पस्ट करते थे, किसी को निसाना बना कर बात करने का आपका सुभाव ने था, आप सत्यबादी योंग धरमात्मा महापुरुष थे, किसी का दुखदर्द अथवा आहित नहीं देख सकते थे जूट कपट को सदा गुर्मत का विरोधी मानते थे आप सदा कहते हैं कि जैसे दूद में थोड़ा सा खट्टा डाल दिया जाए तो दूद खराब हो जाता है इसी प्रकार भक्त के पाक पवित्र हिर्दे में थोड़ा सा ल चिन जाता है और वह तिल्मिला उठता है उसे अपने गलती का हैसास हो जाता है तो पुनाह दिरंकार की सरण में अपनी मैं को रखकर पावन बन जाता है आपकी विद्वता को देखती हुए बड़ी-बड़ी धार्मिक गोश्टियों जैसे थेश्पोस्टिकल सोसाइटी आज से आपको निमंत्रल दिया जाता और आपको बहुत बार अध्यच्य होने का गवरो भी प्राप्त होता आपने सदासत्य का ही पच्छ लिया गुरुबानी के स्लोगे और दलिल से आप बड़े-बड़े विद्वानों को भी लाजबाब कर देते गुर्मत की बारिकियो आनन्द अवस्ता प्राप्त नहीं होती आपने कहा मैं भी हाते तू भी है ये गल कुछ जच दी नहीं मैंनू अपनी होद तो इनकारी करना पएगा जो पैराचा रुल देने अज बेख लेना ये गलिया दे कके आस्याने बढ़नेगे मुझे ते मान बड़ा मिली आए इस सच्चे दरबार दे अंदर पर जो ये थे मर जान देने उन्हा तो फिर मान नहीं हुंदा सवक साहब जी इस बात की और विशेस्तिया ध्यान देते थे कि जिस जिग्यासू को सत्गुरू की रहमत से ब्रह्म ग्यान प्राप्त हो गया है पाले उसे सेवा के मैदान में उतारा जाए संगते और सुमिरन का नसा लेना सिखे उसके बाद ही उसको सेवा करवाने का मोका दिया जाए यदि सेवा करने की बजाए सेवा करवाने की आदत पड़ गई तो वह इंसान गुर्सकी के मार से भटक भी सकता है एक ऐसी ही घटना चंडीगड के पूज यसिर्च निर्माड जी ने बताई उन्होंने एक बहुत ही विद्वान इंसान को प्रिनड़ा दी और उनकी प्रिनड़ा से उसने ब्रहमग्यान प्राप्त कर लिया अभी कुछी दिन हुए थे कि चंडीगड में भाई सहाब अमर सिंग जी संगत करने पटियाला से पधारे सतसंग के बाद उनका भोजन पूज हर्देव सिंग जी छीना जो उस समय पंजाब सरकार में चीफ सेकरेटरी थे उनके घर था चंडीगड के सेक्टर 15 के सतसंग भाउन से जब भाई सहाब अमर सिंग जी भोजन गरहन करने के लिए जाने लगे तो निर्माड जी ने सोक सहाब से अंडोत किया कि इस महापुरुष को भी साथ भी भेज़ दो वही भोजन कर लेंगे जब वह नया ज्यानवान महापुरुष भाई सहाब अमर सिंग जी के साथ चला गया तो सोक सहाब ने निर्माड जी से कहा आज इस विद्वान को आपने मेरे द्वारा जहर जिलवा दिया है सेवा करवाने की आज़त से पहले सेवा करने का सभाव बन जाए तभी सेवा हजम हो सकती है निर्माड जी को भी अपनी भूल का एसास हुआ और आगे के लिए वा सजग हो गए कि जिस भक्ति को भी ज्यान हो पाले उसे भक्ति की कमाई करने का सुआ उसर दिया जाए बिमल जी योंग विवेक जी को सदा सत्संग में साथ ले जाते आपने चंडीगण में बाल सत्संग आरंब की और सबसे पहले अपने बच्चों को इस संगत में जाकर सक्रिय भाग लेने की प्रिनड़ा दी अन्य महापुर्सों को भी संकेत दिया कि बच्चों की गुर्मत की नियू मजबूत करने के लिए उनको बाल संगत में दिरंतर भेजा करें ताकि उनका बेवहार गुर्मत वाला बने उनके विचार उत्तम और भाउनाएं मानोता वाली हों तथा वे मीठी वा नम्रबाणी से हर व्यक्ति का दिल जीत पाएं आपकी बात को मानकर उस समय जो बच्चे बाल संगत के साथ जुड़ गए आज वे सफल बकता सुरिले गीतकार योंग जिम्मेदार सेवादार बनकर मिसन में कई जिम्मेदारियों को बखु भी निभा रहे हैं आज भी पूरे भारत में जो बाल संगत का इतना बिश्तरित रूप देखने को मिल रहा है उसका स्रिय चंडीगर के महतमा पूज्य बाबू के सोराम जी योंग उनके अनेक साथियों को जाता है जिन्होंने इस बीज रूप में आरंब की गई बाल संगत को एक बिश्तरित पोथे का रूप दिया कभी कभी आप स्वयम बच्चों की संगत में जाते और उन्हें सत्संग का महत्त समझाते आप इस बात की और विशेश ध्यान देते कि आपके अपने बच्चे संगत के महत्त को समझें एक बार विबेक जी ने घर आकर स्कूल से जो काम मिला था उसे ना किया और रात को जब सत्संग का समय हुआ तो अपनी माता पदमा जी को बिंती करने लगे कि वा सोग साहब से कहें कि उस दिन उन्हें संगत में साथ ना ले जाएं ताकि वा स्कूल का काम कर सकें पदमा जी की बिंती पर आप विबेक जी को घर छोड़ गए परंत इस न कि उसे इस ढंग से समझाते कि दूसरे को महसूस भी ना हो और बात भी उसके ध्यान में बैठ जाए उस दिन भी पहले आप विबेक जी से अन्न स्कूल की बातें पूछते रहे उसके बाद कहने लगे निटू जी विबेक जी का घरेलू नाम एक बात बताईए इसकूल का क काम घर से नहीं करके ले जाते तो आपकी मैडम क्या कहती हैं विबेक जी ने भोलेपन से कहा डैडी जी मैडम सजा भी दे देती हैं और सब के सामने इंसल्ट बेजिती भी हो जाती है आपने फिर कहा अच्छा यदि स्कूल का का काम ना करें तो मैडम से जो सजा मिलती है व उसके बारे में आपने सोचा है संतों महापुरसों के बचन हमारे जीवन को सहाज भाव में ही बदल रहे होते हैं उनकी किरपाद रिष्टी से तक दीरें बदल रही होती हैं इस कारण जो नुक्सान सत्संग में गैर हाजिर होने पर हमें उठाना पड़ता है बले ही जिर्की वह सिखलाई इस बालक को अब तक याद है और उन्होंने कई बाल संगतों में अपनी आप बीती सुना कर संगत के महत्य को उजागर किया अपनी सीख के कारण ही आज यह नोजवान गुर्मत का चलता फिरता बिद्जाले बन चुका है सत्य दिक्षा काब्य पर्व वसाली बक्ता के गुन तो इस बालक को बिरासत में मिले उनका सुंदर निखरा हुआ रूप अब देखने को मिल रहा है फिल्मी दुनिया की चका चौध मायावी फसारे में भी गुर्मत को बनाए रखता है और इस दुनिया के वासियों को भी जीवन जी कर प्रमारित कर र इनड़ा से आज इस फिल्मी जगत के कई सितारे कई कलाकार सत्गुरु के चरणों में आकर जीवन के सही लक्स को प्रात कर रहे हैं यह नौजवान अपने पिता की एक एक बात को जीवन में क्रियात्नक रूप दे रहा है इसी कारणी आएक सुंदर संत कलाकार निसकाम परवीन अभिनायक वातसल्य पूर्ण पिता दिव्य सपूत काम्याब जीवन साथी और निष्टावान गुर्भक्त बनकर उपरा है अपने पिता की भाती अभी बुजुर्गों में बुजुर्ग बच्चों में बच्चा नौजवानों में नौजवान बन जाता है जीव इसने अपने पिता का केवल तकलुस ही नहीं लिया बलकि गुर्मत वाली पूरी विरासत को ही समाल लिया है सभी से प्रेम मानों मन यदि निरंकार प्रभू से जुड़ जाए तो जीवन में आनंद बना रहता है और सत्गरम हो पाते हैं परंत इसी मन में यदि सांसारिक परविर्तियां प्रबल हो जाएं तो कर्म भी बदी वाले बन जाते हैं इसलिए मानों की मनों बृत्ती को ज़ि हम उसके गुण देखकर प्रेम करते हैं तो आउगुड देखकर नफ्रत भी करेंगे हमें चाहिए कि किसी के गुण आउगुण ना देखते हुए केवल मानों मातर से प्रेम करना सीखें इसी भाव को सौक साहब अपनी कबता में इस प्रकार का रहे हैं खूबियां भी खामियां भी यू तो हैं हर सक्स में लोग इस मजबून में कुछ फेले हैं कुछ पास हैं सौक हर उस सक्स के आगे जुकाता हूँ मैसर खूबियां जिन में 51 खामियां उन्चास हैं एक सजग परचारक सौक साहब के वल एक उच्च कोट के कभी ही नहीं वलकि शत्य के महान परचारक भी थे आपने बेवहारिक जीवन से परचार किया आपकी विचारों में असपस्ता बोलो में साज़ता और सललता और बेवहार में मिठास चलकती थी आप किसी पर अपने विचार थोपते नहीं थे वलकि दूसरे के आगे अपनी बात रख देते थे यदि आपकी बात से सुनने वाला सहमत हो गया उसका मन ग्यान लेने के लिए मान गया तो ठीक परना आप खामोस हो जाते एक बार तीन चार मन चले इवक आपके पास बवन में आये और कहने लगे सुना है आप संगत में दावा करते हो लाओड स्पीकर पर कहते हो कि हम रब दिखा देते हैं यदि ऐसा है तो हमें दिखाओ तो जाने आपने उनकी बात धैद से सुनी और सहाज भाव में जबाब दि है कि आप रब देखने नहीं अभी तो हमें पर रखने के लिए आये हैं मैंने आपको संदेशा नहीं भेजा आप स्वेम आये हैं इसलिए मर्यादा का पालन करना नहीं आया मुझे क्या गर्ज है कि मैं आपको रब दिखलाऊं याद रहे जैसे मेरे हाथ में धागा और संबह हो सकता है इसी तरह जब तक हम अपना मन गुरु को अरपण नहीं करते हील हुजत में हैं अरब तो क्या दुनिया का भी ज्ञान हम हासिल नहीं कर सकते आपकी दलील के सामने वए नोजवान अपनासा मुह लेकर चल दिये आप सदा काते की हमारा अपना जीवन पारव पारिक बाताबरण ब्यवहार और किरदार ही हमारे मिशन का परचार है आप एक सजक परचारक थे जिग्यासू की मनोश्तिती का अनुमान लगा लेते थे और मौके के अंसार निड़ड़े ले लेने में देर नहीं लगाते थे जैसे इस घटना से पता चलता है बाई-साब अ प्राप्ति की प्रणडा दी या रिक्सा लेकर दिनंकारी भवन सक्टर 15 डी चन्रीगर पहुँचे वहीं जाकर इन्हों ने पूज सोक सहाब जी से मुलाकात की और आपको बताया कि पालुध्याना से यहां आये हैं और ब्रह्म ज्यान लेना चाहते हैं पूज सोक सहाब न पांच साथ संगतों तक जीता रहूंगा उस समय कमरे में कई महनबाव बैठे हुए थे सोक सहाब जिग्यासु की सच्ची अभिलासावा लगन को पहचान गए अमरजीत जी को बाहर आम के पेंड के नीचे ले गए और वहीं खड़े-खड़े ब्रह्म ज्यान दे दिया इस अस्तर का कोई व्यक्ति होता आप उसी डंग से उसकी तंतुष्टी करा देते जब भी सत्य का सूरी उद्य होता है तो कुछ अज्यानी लोग इस प्रकास का विरोध करना शुरू कर देते हैं ऐसा विरोध इस धर्ती पर आये हर पहिर पैगंबर का हुआ इस युग में भी बाबा बूटा सिंग जी के समय से ही कुछ कटर पंथी लोगों ने इस सत्य के परचार का विरोध किया और हर संभो तरीके से इस अंदेश को फैलने में रुकावट पैदा की बाबा गुर बचन सिंग जी के समय या जुनून अपनी चरम सीमा तक पहुँच गया पंजाब म में मिसन को गलत अंग से पेज किया गया और इन पुष्डकों को अस्तान अस्तान पर मफ्भ्त माटा गया जगा जगा फ़रांतियां पैलाने वाले इस्तेहार लगाये इन हालात को सुधारने के लिए योंगसान्त करने के लिए बाबा गुर बचन सिंग जी ने मानो जाथ को उनका दास समझता हूं इस प्रकार सद्गुरू ने नम्रता और दास भावना की उच्छ सीमा को प्रकट किया बाबा जी के इस खुले पत्र को असपस्टी करण का नाम दिया जब कुछ सत्य विरोधी लोगों ने हुजूर बाबा जी के इस असपस्टी करण को लेकर कुछ सुबंधुत्र का रहा है और आज भी द्रंकारी मिसन बिना जातपात रंग नसल मज़ाब आधिके भेदभाव के एक परंपिता की पहचान देकर मानों को एक सूत्र में फिरो रहा है मिसन की सही विचारधारा लोगों तक पहुंचाने के लिए आप भरसक परियत्म करते रहे इस प्रकार केवल बोलकर ही नहीं बलकि लेखनी द्वारा भी आप मिसन के परचार करते रहे राजधानी होने के कारण चंडीगड़ में पंजाब, हरियाना और हिमाचल परदेश से भी महत्मा अक्सर आते रहते हैं बवन में निमास होने के कारण आप उनकी सेवा सतकार की और स्वयंग भी ध्यान देते और उनके दुनियावी कारी करवाने में भी अथा संभो साहता करते, मिसन के कामों में आप यहीं पर इतने ब्यस्त रहते कि आपको परचार के लिए अन्याज जगहों पर जाने का समय ही ना मिला, इसलिए आपके परचार का खेंद चंडी आपकी छोटी सी ग्रहस्ती में आपकी धरमपत्नी पदमा जी, बेटी बिमल जी और बेटा बिवेक सोग थे, आपका परिवार एक आदर्स गुर्षिकों का परिवार था, जिसका परतेक सदस्य सद गुरू पर पूंड विश्वास योंग सरद्धा रखने वाला था, गु 276 की बात है, आपकी बेटी बिमल 23 बर्स की हो चुकी थी, वो अपनी अम्मे की डिगरी लेकर पढ़ाई पूरी कर चुकी थी, आपको चन्रीगड में बाबा गुर बचन सिंग जी का टेली फोन आया कि बबल का पासपोर्ट बनवाले, आपने फोन सुना और बिना कुछ प बेटी का पासपोर्ट बनाने के लिए फारम भर दिया, दातार की ऐसी किरपा हुई की पासपोर्ट बनने में जो महिने लग जाते हैं, वाकेवल 14 दिनों में बनकर इनके घर पहुँच गया, पासपोर्ट मिलने पर आपने बाबा जी को सुचित किया कि पासपोर्ट बन ग रहा था, मैंने दो तीन मास तक इंग्लेंड जाना है, बबल हमारे साथ जाएगी, वहां ही मैं और राज माता जी माता पिता की जिम्मेदारी निवा देंगे, आप तैयारियां सुरू कर दें, बाबा जी का फोन सुनकर परिवार के किसी सदस्त ने या नहीं सोचा कि घर मे एक ही बेटी की साधी होनी हैं, और घर के केवल चार सदस्त ही हैं, उनमें से भी ना भाई ना माता पिता साधी में सामिल होंगे, और रिष्तेदार दोस्त मित्र क्या कहेंगे, कि पहली साधी में ही किसी को सामिल नहीं किया, आपका परिवार तो गुरू आग्यां पर ने यद्डे पर ही लगता था विमल जी ने तो अपने जीमन साथी की फोटो भी नहीं देखी थी परन्त बाबा जी की ऐसी किरपा हुई कि इन से बिना कुछ पूचे ही वीजा लगा दिया गया वहाँ 15 दिन तक भाई सहाब अमर सिंग जी के घर या बबल जी रही 31 जुलाई 1976 को या साधी संपन्न हुई सत्गुरु बाबा जी योंग जिरंकारी राजमाता जी और वहाँ की साथ संगत के इन बच्चों के सभी चाव पूरे की बाई सहाब अमर सिंग जी तो वाज तक भिमल जी को अपनी बेटी ही मानते हैं आप अक्सर दिन में 18 घंडे काम करते सन 1978 के अमरित सरकांड के बाद तो मिशन के अनेकों कारियों का केंद्र संडीगर बन गया आपने संद्रंकारी मंडल के जिम्मेदार परवक्ता और प्रेस से संपर्क की जूटी को निवाया आपके परिवार ने हर कारे में आपका सायोग दिया आपकी धर्मपत्नी पदमा जी भी पूनतया समर्पित गुर्षिक थी उनके मुख से निकले बचना इसे लगते जैसे फूल बरस रहे हों बड़े सांत भाव से मीठी आवाज में मिठासवा नम्रता से भरे बचन हर सुनने वाले के हिर्दय में अपना अस्थान बना लेते थे अपने से छोटों को भी प्यार से जी करके बुलाना उनका सुभाव था हर सेवादार को वा अपने बच्चों जैसा समझते और उनकी समस्चा का समाधान करके खुशी पराप्त करते दिन हो या रात दूसरों के कारी करके खुशी लेना आपका एक सुभाव बन गया था सेवादर मा पुरुष भी इस जोड़ी दंपत सौक साब वा पदमा जी से भर पूर प्यार सतकार विश्वास और सिच्छा प्राप्त करते पदमा जी एक आदर से नारी सुशील पतनी और करतब से इलमा थी काते हैं कि हर महान पुरुष की महानता के पीछे किसी ना किसी अवरत का हाथ होता है सौक साब की महानता के पीछे भी पदमा जी के तब त्याग और गुर्बानी की कहानी छिपी हुई थी आप अपने भक्त पती के भक्ती मार्ग में कभी रुगावट नहीं बने अपी तो हर कारी में साहियोगा और प्रेनडा देते रहे इस प्रकार गुर्मत की उंची मंजिल तक पहुँचने में इन्होंने कदम से कदम मिलाया आप एक स्वतंत विचारों के मालिक थे अपने विचार किसी पर थोपने की बजाए केवल उसके सामने रख देते और उसे अपनी विवेक बुद्धी इस्तेमाल करके सही रास्ते को अपनाने का उसर देते आपने खुद भी साहज जीवन जी या गिधास्त या समाज की किसी समस्या को चिंता का भिसे नहीं बनाया जब आपका बेटा विवेक चौदा बर्स का हुआ तो एक दिन आपने उसे अपने पास बैठा कर बड़े प्यार से कहना शुरू किया विवेक अब तु चौदा बर्स का हो गया है अब मैंने तुम्हें किसी काम से रोकना नहीं है मैंने तो केवल अपने अनभो के आधार पर आपको सलाह देनी है और गाइट करना है मैं तो या बता सकता हूँ कि कौन सा रास्ता कौन सी मंजिल तक ले जाता है आगे ठीक चैन करना आपका काम होगा मुझे पूरा विश्वास है कि आपका हर चैन गुर्मत की कसोटी पर पूरा उतरेगा इस प्रकार वह केवल रास्ता और मंजिल सामने रख देते और या आसा करते कि अपनी सजगता और चेतनता से हर सक्स सही कारी करेगा सौक सहाब स्वयम भी आत्म चिंतन करते रहते अपने बचन कर्म वा विचारों को गुर्मत के तराजू में तोलते रहते मन में कभी करता भाव नहीं आने देते थे और सद्गुरु की इच्छा के अनुसार कर्म करके खुशी पराप्त करते इस प्रकार चाहे आप कम बोलते परन्तु आपके नपेतुले बोल बहुत परभावसाली होते आपका आचरलवा वेवहार ऐसा था कि ना कभी घटिया बात करते थे और ना ही फिजूल की बाते सुनना पसंद करते थे आप सदा कहते थे कि मजाक में भी स्टेंडर कायम रखो वा मजाक ना करो जिससे किसी के मान सम्मान को ठेस लगे इन छोटी छोटी बातों से ही आदतें सुभाव जीने का धंग स्टाइल बनता है आप समय का पूरा ध्यान रखते सतसंग में सा परिवार सीख समय पर पहुंच जाते थे संगत का आरम बे और समापन भी ठीक समय पर करते थे संगत की मर्यादा का स्वेंग भी पालन करते और अन्य महापुर्शों को भी पालन करने के लिए प्रसाहिद करते आप में लचीलापन भी बहुत था आपके घर का सदस्य हो या संगत का कोई सदस्य और कोई आपके नड़े पर कुछ कहना चाहता तो आप तुरंत विचार विमर्ज करने के लिए तयार हो जाते जैसा उचितियों सर्व मान्य होता उसी को अपना लेते पर सदा इस बात का भी ध्यान रखते की या बात मिसन के सिध्धान्त के पच्छ से सही होना चाहिए गुरू का हुक्म सदा सर्वुत्तम सोक साहब के लिए गुरू का हुक्म सदा सर्वुत्तम रहा इनका प्रत्यच प्रमाड़ आपने अपने छोटे भाई की मृत्तु के समय दिया बातसन 1889 भी की है उस समय मिशन एक बड़े संगहर्ष से गुजर रहा था साथ महापुरुस कारणाल जेल में थे और बाबा गुरबचन सिंग जी सहीद उन सभी महापुरुसों पर मुग्दमा चल रहा था इस मुग्दमे की कारवाही का बहुत सा काम चंडीगर में हो रहा था इसी साल आपके छोटे भाई ने सहारनपूर में सरीर छोड़ा जब आपको चंडीगर से में संदेश दिया गया तो आपने सबसे पहले सद्गुरु महराज जी से फोन पर बात की और आगे से इसारा आया कि आपने आना जाना ही है वहाँ पर रुकना नहीं संकेत को समझना तो आपके सुभाव में था आप सीधा संसान खाट पहुँचे और संसकार के बाद वहीं से सीधा चंडीगर वापिस आ गए दुनियादारी की परवाह नहीं की सद्गुरु द्वारा दी गई जिम्मेदारी को अपनी अस्मित्ता देना अपना कर्तब बे समझा सौक साब बहुत सजग महत्मा थे आपकी ही गजल की एक लाइन थी तेरे फरमान नू मनना तेरे फरमान तो पहले अर्थात है सद्गुरु मुझे इतनी तो फेक दे और मेरी भक्ती को इजनी बुलंदी पर ले जा कि मैं तेरे संकेत को समझ कर वाकार पाले ही कर सकूँ जिसको तुने अभी अपने स्री मुख से उचारण करना है या भावना आपकी भक्ती की पहचान है एक दूरदर्स्थी परबंधक आप एक दूरदर्स्थी परबंधक थे चन्रीगर्थ की साथ संगत में आज भी जो अनुसासन है जो सेवा भाव है उसका बीज आपने ही डाला आप जानते थे कि एक अच्चा परबंधक वही होता है जो दूरदर्स्थी हो जिसमें काम की समझने की बुद्धी और काम करने का सामर्थ हो और इतना बुद्धिमान हो की अंदाजा लगा सके कि कौन सा व्यक्ति कितना बोज उठा सकता है आप अच्छे सरोता प्रभावसाली बगता योंकर्मियोगी सच्चे सुच्चे इंसान की खदर करते थे एधी परबंधक सैंसील है सभी से तालमेल बना कर चलने वाला है तो वह सब के हिर्दयों में गुरू के प्रतिसमर प्रभाव को जागरित कर सकता है यह सिद्धान तो उन्होंने खुद भी निवाया वा जानते थे कि सैंसील वही बन सकता है जो विसालता को प्राप्त हो चंडीगड की संगत के वाप परमुक थे और सेवादल के साथ उनका तालमेल बाप बेटे जैसा था बड़े से बड़े प्रोग्राम भी चंडीगड को मिलते रहे हैं परन्त उन्होंने सारी प्रबंध व्योस्ता को इतनी खुबसूरती से करना की हर कार सुचार ढंग से पूर्ण हो जाता जिस सेवादार को आ कोई जिम्मेदारी देते तो साथ ही उसे कहते अब आपने सजकता से खुद ही इस सेवा को निवाना है ये कोई समस्या आए तब मेरे पास आ जाना इस प्रकार सेवादल के महात्मा मिल जुलकर बिना किसी हस्ता छेप के हर कारी को सीगरी निप्टा लेते संतों महापुर्षों पर विश्वास ही आपकी सफलता का रहस्य था आपने सेवादारों पर विश्वास किया और उनसे विश्वास पाया भी इस प्रकार अन्य संतों महापुर्षों को भी साथ साथ परबंध ब्योस्ता सही धंग से करने की ट्रेनिंग मिलती रही आपके समझाने का डंग भी अपना ही था किसी सेवादार से गलती भी हो जाती तो उसी समय डाट डबट नहीं करते थे उस समय उससे बिलकुल ऐसे वेवार करते जैसे कुछ हुआ ही ना हो ठीक समय की इंतियार करते जब वह सेवादार आपके प्रेम में बधा होता तो उससे उसकी गलती का एसास कराते ताकि वही गलती दोबारा न करे उस महापुरुस को अखेले में समझाते कभी किसी की गलती का धिडोरा नहीं पिड़ते थे इसलिए सभी सेवादार आपको पिता जैसा समान देते थे आप कहते मन का साफ होना ही प्रियाप्त नहीं मन की स्वच्छ भावना नजर भी आनी चाहिए तभी मानों सब का प्यार ले सकता है यदि कोई अपनी समस्या आपके पास लाता तो आप बड़े धैर से उसकी पूरी बात सुनते ताकि मन का बरतन खाली हो जाए और उसका बोज हलका हो जाए उसकी पूरी बात सुनने के बाद उसे सलाह मस्वरा देते आपकी सलाह सब को पसंद भी आती और समस्या का समाधान हो जाता आप व्यक्तिगत कार से अधिक सामोहिक रूप में मिल जूलकर कारी करने के मात तो देते सत्गुरु यों किसी परचारक के आगमन पर जब कभी कोई बड़ा कारी करम होता तो आप जिम्मेदारियों का भिकेंद्री करन करके सभी को आगे बढ़ने का सुवसर परदान करते आपका गुरु से अटूट और अलोकिक परेम था इस परेम को आपने सदा साथ संगत में माटा अन्य महापुर्सों को कोई ना कोई जिम्मेदारी देकर आपखुस होते यही कारण है कि आज चंडीगर की संगत में बहुत से परचारक, सेवादल के अथिकारी, बिद्वान, लेखक, संगीतकार और सुल्जे हुए अपरबंदक उबलब्ध हैं संग कारी करम को समय पर सुरू करना और समय पर समाप्त करना चंडीगर की संगत की विशेष्टा बनी दही गुरू के आदेश के पालन योंग सेवा के लिए आप सदा तयार रहते थे इसके लिए बड़ी से बड़ी कुरबानी भी कर देते थे पंजाब में जब निरंकारी महापुर्षों को तंग किया जाने लगा तो आपने इसका डटकर बिरोध किया सरकार ने निरंकारी परचाल को कम करने के लिए और अन्य महापुर्षों का होसला गिराने के लिए आपको पदोन्नत देकर चंडीगड से बाहर भेजने का आदेश दिया परंतु युक परवर्तक बाबा गुर्बचन जी के आदेशा नुसार आपने सरकारी नोकरी से इस्तिफा दे दिया अब आप दिनरात चंडीगड में राकंद रंकारी संतों में एक नया उत्सा भरने लगे कलम का धनी होने के नाते प्रेश के साथ आपने पूरा तालमेल रखा आपने नौजवान संतों को सत्यका साथ देने के लिए निडरता से काम करने को कहा आपने अपने निकट रहने वाले साथी हर्बजन सिंग जी कोहली जो वाजकल किंद्रिय से वादल में कारिरत हैं को अपनी सरकारी नोकरी की परवाहना करके करनाल के सेसन कोर्ट में सही गवाही देने के लिए प्रोसाहित किया कोली साहब के बारे में इस केस में यह इल्जाम था कि जब यह लड़ाई जगड़े की साजिस रची गई तो वह उस मीटिंग में सामिल थे जबकि दुरगटना के कारण उन तितियों में वह चन्रीगड के पीजियाई अस्पिताल में दाखिल थे इस महातमा की गवाही ने साबित कर दिया कि किस तरह यह सारा केस मन गढ़ंत खड़ियंत रहे इस तरह आपने इस केस के दोरान कई नोजवानों से निशकाम सेवा तब त्याक का जोस बरा और शोयंग उनके प्रिनड़ा सोत बने रहे आप सासी तथा निडर प्रविर्थ के महापुरुष थे जूट का विरोध आप निशकोष कविता द्वारा या विचार द्वारा बोल कर या लिखकर करते रहे सनवनने इस सो अठातर से सनवनने इस सो अस्टिस भी तक के संघर्स भरे समय में इस सत्य की लड़ाई को जीतने के लिए आपने दिन रात एक कर दिया बहुत सी जिम्मेदारी को आपने वखु भी समाला इस सत्य की जीत में चन्रीगड की ब्रांच का योगदान विशेश तोर पर सराह निये रहा आपने दिन में अठारा बीस घंटे सोयंग भी कारी किया और अन्य महापुर्षों को भी साथ लगाया नॉम्बर वन्यस्तो अन्यासी इस भी से ही आपका स्वास्त कुछ बिगडने लगा परन्तु आपने अपने काम की रवतार को कम ना होने दिया आपकी लेखनी में जादू का परभाव तो था ही इसके साथ कर्म वा विचारधारा तीनों का सुगम संगम आपके जीवन से प्रकट होता था आपके इन गुडों को ही देखकर 17 जनौरी 1989 को संत अमर सिंग पट्याला पॉलेओं के सरीर त्यागने के बाद आपको संद रंकारी पत्रिका का मुख संपादक ने उठ किया गया इसके पहले या सेवा भाई साहब अमर सिंग जी निभा रहे थे आप अंग्रे जी हिंदी पंजाबी फार्सी तसा उर्दू भासाओं के बिद्वान थे आपके मुख संपादक के रूप में संद रंकारी पत्रिका के कई भासाओं में अनुबाद उबलब्द कराए इस प्रकार एक नया जोसा हितकारों को मिला चार जनौरी वननेश सो वस्ती को करनाल की ससन कोर्ट ने एतिहासी नड़े सुनाया जिसके अनुषार बाबा जी सही सभी दिरंकारी संतों को बाईज़त बरी किया गया और उस पूरे मुख संद में को बेबुनियाद बताया गया आपके कुमल हिर्दे में आभाव आए मन मुख दा मुह काला होंदे गुर मुख दे मुह लाली हर कोई जाणे हर कोई संजे एगल है देखी भाली जे सुरज बल मुख करिये ताहुं दे रूप सवाया जे सुरज बल पिट भवाये उन्दी सुरत काली अप्रेर 1180 में हिर्दे की तकलीफ के कालड आपको PGI अस्टाल चंडीगर में दाखिल कराया गया शरीर चाहे बेबस था परन्तु आत्मबल में कोई फरक ना था चाहे डांक्टरों ने आपको अधिक बोलने से मना किया था परन्तु अस्पताल में आने वाले हर संत महापुरस को आप धंद्रंकार का जबाप धंद्रंकार बोल कर देते जब डांक्टरों ने महापुरसों को आप से मिलने से रोका तो आपने उन्हें असपष्ट सब्दों में कहा संत महात्माओं के दर्षन मेरा जीवन है बाहक दिब्ब विभूती बाबा गुर्बचन सिंग जी योंग उनके अंग रक्षक चाजा परताब सिंग जी को गोली का निसाना बनाया गया उस समय आप पीजी आई में ही थे आपका बाबा जी के साथ इतना प्रेम था कि आपको यह खबर देनी बहुत कठिन लग रही थी डांक्टरों ने धीरे धीरे भूमका बना कर यह खबर आपको 28 अप्रेल को दी आपने यह खबर साज भाउं से सुनी और गंभीर हो गए और आपके मुख से निकला किष्ण और कंस था प्रलादी और हिरना कस्यप एक रामड भी हमेशा ही रहा राम के साथ 28 अप्रेल को ही अपने पुत्र विबेग जी जो उस समय ग्यारामी कच्छा के पेपर दे रहे थे साम को पेपर दे कर सीधा अस्पताल पहुँचे तो आपने विबेग जी से पूछा कि उनका अंतिम पेपर कब है विबेग जी ने बताया कि लिखती पेपर तो पहली मई को खत्म हो रहे है जबकि प्रेटिकल पेपर 9 मई को होना है आपने उसी सहाज भाव से कहा प्रेटिकल पेपरों में तो कुछ खास पढ़ना नहीं होता परंत पाली मई तक तो तुम्हें पढ़ाई में ब्यस्त रहना है उस समय विवेक जी उनके इस बचन को पूरी तरह समझे ना पाए काते है कि महापुरुष अपनी इच्छा से अपना सरीर त्यागते हैं आपके साथ भी ऐसा ही हुआ आप भी पाली मई की रात का इंतजार करने लगे जबकि विवेक ने पढ़ाई से फुर्षत पानी थी दो मई की सुबा आठ बजे आपने सरीर त्याग दिया या खबर मिलते ही चारो बोर से महत्मा चंडीगर पहुचने सुरू हो गए चंडीगर के 15 सेक्टर के भवन में आपके पार्थिव शरीर को संतों महापूर्शों के दर्सनों के लिए रखा गया आपके अंतिम दर्सन करने के लिए और सद्धनजली देने के लिए हजारों महत्मा चंडीगर पहुँचे और आपकी अंतिम्यातरा में भाग लिया इस तरह यहां अलोकिक भिभूती अपने जीवन का सफ़र तैंकर के अमरपद को प्राप्थ हुई आपके सरीर त्यागने की खबर ने आपके सेयर को सत्य कर डाला कि गुर्शिख गुरू के बिना ऐसे महसूस करता है जै मेरा नाम तेरे नाम के साथ और यह ना भूलें कि जो आया है वो जाएगा जरूर सुबह हर रंग में मिलती है गले साम के साथ ने संदेह सोक साहब ने जीवन के हर छेत्र में गुर्मत को अपना कर मानोता को जीवन जीने का ढंग बताया आपके सदाचारी जीवन का प्रभ प्रभीर सिंग जी दिल ने एक पुस्तक अनपचाते हीरे के नाम से प्रकासित की जिसमें उन्होंने इस विशेष विभूतियों का जिक्र किया जिने भले ही समाज ने कोई उचा पदियों कुर्सी की ताकत नहीं दी थी परंत इन खामोस मानभाव ने अपने करमठ जीवन और उत्तम विचारदारा से समाज को समादने वसिंगाने में अपना पूर्ण योगदान दिया था इस पुस्तक में एक लेख परमसंत दर्म सिंह सोग पर भी लिख कर आपकी समाज सेवा को परगट किया गया आपने समाज को एक गुर्मत की विचारधारा दी क्योंकि एक इनसान ही एक आज्याकारी बेटा जिम्मेदार बाप, साहयोगी जीवन साथी और अंसासन प्रिये नागरिक बन सकता है। इन सभी छेत्रों में से गुजरते हुए आपने मानोता के से धांतों को कायम रखा। इसी कारण हर छेत्र में हर रूप में आपका मान सम्मान बना रहा। बिन पिये रहता हूँ सरसार सबों रोज मैं सोग अब सुराही से तालुक है ना कुछ जांब के साथ। उन्होंने स्वयंग भी इसका हकीकी को जीवन का अधार बनाया। और दूसरों को भी हर परस्तिती में सम्मनोस्तिती बनाये रखने का सिध्धांत जी कर दर्साया। आपकी कामना आपकी कलम से यू निकलती रही। बंडार तेरियां दातादा ना मुक्या ये ना मुक्णा ये किनका अपनी भक्ती दादे सौक नूबी दातार प्रहु। दै निरंकार जी।